Hi Divine Family, Welcome Back to the Channel कैसे आप लोग, I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, Divinely Blessed हैं Totally Safe हैं, Secure हैं आप सब के Loved Ones Totally Safe हैं, Secure हैं Friends, एक Random Reading है, ठीक है, मेरे Collectives के लिए हम Randomly यहाँ पे Messages लेने वाले हैं, Spirit Guides की तरफ से Right, so start करते हैं, देखते हैं आपके लिए क्या-क्या Messages आते हैं तो सबसे पहले आज Divine Guidance लेंगे देखते हैं Divine Energies आप से क्या-क्या कहना चाहरे हैं Let's see Dear Angels, क्या Messages है मेरे Collectives के लिए Divine Energies के क्या Messages है Okay, oh, okay Divine Intervention Okay Bottom के Energy आई है Ascension Yeah, move into your true self Rise above the darkness, the light is here See तो आप किसी ऐसी परिस्तिती में फसे हुए हैं जहांसे निकलने का आपको कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है ठीके कोई ऐसी situation में आप फसे हुए हैं You know, दिशाहीन फील हो रहा है, हर जगे से trapped फील हो रहा है तो आपको यही बोला जा रहा है कि आपको रास्ता दिखाया जा रहा है इश्वर की तरफ से ध्यान दीजे ठीके हैं आप focus नहीं कर रहे हो उस चीज पर उस राह पर जो इश्वर आपको दिखा रहे हैं हो सकता है वो कुछ health issues face कर रहे हैं या, energetically उनको हो सकता है किसी प्रकार की healing की जरूरत है या health wise उनको कुछ healing की जरूरत है तो definitely उनकी healing होगी and अगर आपके अपनी mother से कुछ differences है कुछ लड़ाई जगड़े हुए हैं किसी बात को लेकर कि आप उनसे नाराज है तो आपको बोला जा रहा है कि क्या सही है, क्या गलत है हो सकता है आपकी mom से भी कोई गलती हुई हो हो सकता है आपकी mother ने कुछ गलत किया है जिसकी वज़े से आप उनसे नाराज है तो आपको ये बोला जा रहा है कि नाराजगी को साइड में रखके क्या सही है, क्या गलत है उसको साइड में रखके आपको शान्ती को चुनना है तो peaceful atmosphere को, peaceful environment को आपको चुनना है तो peace को जादा महत्व देना है पीसफुल situation को जादा महत्व देना है divine intervention and purpose divine intervention is occurring, know that you are being guided happiness is your purpose आपका purpose है, खुश रहना must रहना, enjoy करना ये आपका life purpose है आपके life purpose से आपको कोई दूर कर रहा था ठीक है, आपकी खुशी से आपको कोई दूर कर रहा था आप बहुत प्रसंद व्यक्ति हो, बहुत happy go lucky person हो लेकिन आपके खुश्यों को देख करना किसी को बहुत जादा परेशानी होती है तो कोई ऐसा person जो आपके life में आपके खुश्यों में आग लगाने का काम कर रहा था ऐसे person के इरादों पे वीच में intervene किया है divine energies ने ठीक है आपकी happiness को आपसे दूर करने के लिए बट उन conspiracies को पूरा नहीं होने देंगे divine energies यही कार्ड यहां पर बता रहा है आपको yeah so divine powers divine energies intervene कर रहे हैं let's see आपके लिए और क्या message आते हैं let's see क्या message है क्योंड कर रहे है झाल... क्वमिंदेदे, क्वमिंदे... बच्यूछ... पता के घ। सेले ही... कोई recovery mode में है ठीक है कोई recover कर रहा है हो सकता है किसी की तब्यत वगेरा ठीक नहीं है या कुछ लड़ाई जगड़े हुए है उससे आप recover कर रहे हो अपनी relationship में हो सकता है कोई challenges face कर रहा था तो वो person recover कर रहा है ठीक है आप recover कर रहे हो relationship में जो damages हुए है उससे recovery हो रही है अभी फिलाल या तो यहाँ पर दिख रहा है कि कोई ऐसा person जो बहुत जादा flirt nature का था ठीक है time pass करना जस्ट ऐसे ही फाल्टो की बाते करना इधर उधर की बाते करना flirt करना इस type की energy में वो person रहता था यह male female कोई भी हो सकता है यह person तो यह person आपके जीवन से दूर जा चुका है distance आ चुका है इस person के और आपके बीच में ठीक है कुछ distance दिख रहा है मुझे lack of love दिख रहा है अब you know कोई interest नहीं है no interest वाली energy है तो यह चीज यहां पे आ रही है तो यह कोई ऐसा person था जो आपकी innocence का फायदा उठा रहा था ठीक है हो सकता है उसको पता हो कि आप बहुत जादा यह भोले भाले हो बहुत जादा सीधे साधे हो तो इस वज़े से वो person आपके साथ flirt वगेरा करते हो male female कोई भी हो सकता है यह person बटी आपकी life से अब जा चुके है ठीक है तो यहां पे यही आ रहा है कि आपको आपकी innocence के साथ हो सकता है इस person ने बहुत जादा you know play around किया हो बट यहां पे किसी भी प्रकार का कोई प्यार नहीं दिख रहा है मुझे यहां पे यही दिख रहा है कि बस ऐसे time pass फाली energy ठीक है जो मतलब uninterested energy में enter कर चुकी है अब वो time pass के लिए भी interested नहीं है ऐसा कुछ यहां प्यार है ठीक है तो ऐसे किसी person के साथ आपका distance हुआ है जो यहां पास्ट में हो सकता है कुछ हसी मजाक मस्ती यहां जस ऐसी time pass फाले mood में रहते हों लेकिन अब उनके पास time pass के लिए भी समय नहीं है इस प्रकार की energy यहां पे आ रही है यहां कुछ distance हुआ है यहां definitely कोई किसी की life से दूर हुआ है कुछ distance हुआ है ठीक है कोई किसी के जीवन से definitely दूर गया है या फिलाल आपकी energy मुझे ऐसी दिख रही है कि अब आप पूरी तरह से अपनी life पर focus कर पा रहे हो ठीक है हो सकता है आपकी life में बहुत सारे distractions थे बट आपने अपने ध्यान को पूरी तरह से केंद्रत कर लिया है अपने जीवन पर हो सकता है आपको बहुत जादा दिक्कत हो रही है इस चीज में बट आप अब पूरी तरह से निर्ने ले चुके हो क्योंकि justice का card आया है यहां पर तो एक निर्ने की बात करता है यह आपने decision लिया है ठीक है और यह decision हो सकता है आपने अपनी family के लिए लिया है यह आपनी खुद के लिया है ठीक है यह विकुज अब आप justice के mode में हो ठीक है आप न्याय करने के mode में हो तो यह चीज़ यहां पर बहुत clear आ रही है कि आप यह समझ चुके हो कि अगर आप किसी के साथ गलत करोगे आप कर्मा को बिलीव करते हो तो आपने कर्मों की शक्ति को डेफिनिकली भाप लिया है आपको पता है कि कर्मों के फेर से कोई नहीं बच सकता आप अगर आज किसी के लिए गलत करोगे तो वही व्यक्ति आपके साथ भी गलत करेगा जिसके साथ आपने कुछ गलत किया होगा ठीक है तो अब आप तुभी on the safer side you know सही रास्त अपने अपनी जीवन पर Promise सकर आए आपनी उन चीजों पर focus किया है जो आपकी है ठीक है आपने अपनी Life पर focus किया है अपने एपनी यूद्ट से लुं़ारत किया है बट डिस्ट्रैक्शन की वज़े से आपके जो प्रॉग्रेस है जो धन आगमन की सिच्वेशन है ठीक है वो डिले हो रहे थी विकॉस इसमें आउटसाइडर्स भी बहुत जादा चिपकने की कोशिश कर रहे थे तो यह जो प्राइज है ना यह जो ट्रोफी है यह सिर्फ आपके लिए है आपके लफदवन के लिए है ठीक है यह ट्रोफ़ी हर किसी के लिए नहीं है तो अच्छे से समझ में आठीन है कि जो भी उपलब्दी आपने हासिल करी है या आपके में हासिल करी है वह चिर्फ आप अपने लव्डवन के साथ और आपके लव्डवन आपके साथ शेयर कर सकते अदर्वाइस वो उपलब्धी आप और किसी के साथ शेर नहीं कर सकते हैं यह चीज आपको अच्छे से समझा दी गई है ईश्वर की तरह से ठीके आपको यह चीज अपने आप समझ में आ गई है इसका मतलब है कि ईश्वर आपको डेफिनिटली यह गाइड कर रहे हैं और इ यह distractions थे और इन distractions से आपने distance किया है क्योंकि आपको पता है कि यह जो भी काम्याबी है जो भी सफलता है इसका हिस्सा सिर्फ आप बन सकते हो यह आपके लव्ड़ बन सकते हैं कोई बाहरी व्यक्ति इसका हिस्सा नहीं बन सकता ठीक है यह चीज आपको अच्छे से समझ में आचुकी है । आप बहुत जादा मुझे नाईव पर्सन थिख रहे हैं नस्तिया और टहांसा पाते हो अपनों갔े साथा सवी इसी भी प्रकार के यूनों टाइम पार्स वगेरा करने के इंटेंशन क्या है उनके तो इंटेंशन यहीं होते हैं कि आपकी प्रगती में बाधा बनना आपके प्रोग्रेस में बाधा बनना यहीं इंटेंशन होते हैं उनके आपको डिस्ट्रैक्ट करना यह इंटेंशन होते होते हैं जो outsiders होते हैं ये distract करते हैं ठीक है distractions करने से रोकेंगे जो आपको progress नहीं करने देंगे जिनकी presence में आपको कभी progress नहीं मिलेगी और को न्याय की राषते पर Canadians Be 나오, अब एसे person हो जो कर्मा में believe करता है पता है कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो मेरे साथ भी ऐसा ही होने वाला है तो आप कोई ऐसे परसन हो जो एक्चुल में कर्मों में बिलीव करते हैं ठीक है बहुत न्यायफ्री वेक्ती हैं आप कुछ रिकवरी हो रही है बहुत जादा लॉस हुआ है बहुत जादा डैमेज हुआ है ठीक है आपके किसी रिलेशन्शिप में या फिनांस में किसी प्रकार से अपनी लॉस धेला है राइट मुझे दिख रहा है कि आप अभी फिलाल अवेर्नेस वाले एनरजी में हूँ आप साब जावेर हो हुँ चीजों से ठीक है जाग रुकता आरही है आपके अंदर कुछ किसी चीजों को लेकर की आप जाग रुख हो रहे हो और कुछ अवेर्नेस हो रही है आपको यह का लेटसी angels आपसे क्या कह रहे है नोजी जिलेश फीमेल कास्ट एस पेल वन यू इस जरी यहां आता है ठीक है किसी की लाइफ में तो इस प्रकार की फीमेल है यह जिसनेर स्पहर reef कीये है घंदे टोने टोटके किये हैं आपकी life spoil करने के लिए बट वो अभी डरी हुई है बहुत जादा डरी हुई है बिकोज आप पूरी तरह से उस चीज से aware हो चुके हो यह जो spell work है ना यह उसी के पास फेका जाएगा multiply करके multiplied into 100 उसी के ऊपर फेका जाएगा जो भी यह nosy jealous female है send it back to sender immediately multiplied into 100 यह fake man see कोई fake man है ठीक है कोई धोंगी है ठीक है कोई धोंगी व्यक्ति आपके जीवन से दूर हुआ है आप पर जो भी गंदी काली करी जारी थी वो काट दी गई है confirmation सुनिये ठीक है उसको काट दिया गया है सो किसी के जीवन में हो सकता है distractions add करे जा रहे थे spellworks के थूरू हो सकता है आपके partner की life में कोई distractions add करे जा रहे थे spellworks के थूरू आपकी life में हो सकता है distractions add करे जा रहे थे spellworks करे जा रहे थे ताकि distractions आपके जीवन में हो और आपके relationship खराब हो आप you know progress पर focus ना कर पाओ अपने धन की वृद्धी पर फोकस ना कर पाओ अपने करियर पर फोकस ना कर पाओ Your career will shine this year तो आपका career shine करने वाला है ठीक है? आपके career में कोई बाधा उत्पन नहीं हो सकती है यहाँ पे शनीदेव का card आया है तो शनीदेव आपकी रक्षा कर रहे है हर पल आपके साथ कोई अन्याई नहीं हो सकता ठीक है? कोई अन्याई नहीं होगा पल-पल दिल के पास तुम रहते हो यहाँ someone is trying to block my throat chakra backfire send it back to center immediately multiplied into 100 पल-पल दिल के पास तुम रहते हो yeah, so कोई आपको बहुत जादा पसंद करता है बहुत प्यार करता है ठीक है? कोई आपके लिए बहुत strong feelings रखता है I made a mistake by not telling you what I feel see? so किसी ने आपको बताया नहीं है कि वो कैसा feel करते हैं ठीक है? उन्होंने आपसे कुछ भी express नहीं किया है वो बस मनी मन में feel करते हैं और feel करते रहते हैं बस your enemies are losing access to you see? आपके enemies access lose कर रहे हैं ठीक है? वो आप तक पहुँच नहीं पा रहे हैं आपके enemies आप तक बिलकुल भी पहुँच नहीं पा रहे हैं इसलिए वो worried हैं बहुत डरे हुए हैं depth free life तो कर्मों का जो आदान प्रदान था ना कर्मों का जो बोज था वो आप चुका चुके हो आप कर्मों के बोज से मुक्त हो चुके हो ठीक है? कार्मिक चीजे, कार्मिक लोग आपके जीवन से दूर जा चुके है तो अब आप depth free हो चुके हो हो सकता है आप जल्डी ही अपने लोन्स को चुका लेने वाले हो डेफ्स फ्री लाइफ आपकी लाइफ डेफ्स फ्री रहेगी ठीक है आप सारे लोन्स को क्लियर कर लोगे और इन लोन्स को क्लियर करने में ईश्वर आपकी साहता करेंगे I want to meet you secretly या कोई किसी से secretly मिलना चाहता है You are my dream person See आप से ये कोई कह रहा है कि आप उनका dream person है Monitoring spirits See हो सकता है आपके पास कोई monitoring spirits भेजी गई है जो backfire करी जाएंगी ठीक है या सो जो भी monitoring spirit आपकी तरफ भेजी गई न उसको मार भगाया गया है वही फेख दिया गया है जहां से वह आई थी send it back to sender immediately send the monitoring spirit back to sender immediately या backfire और वापस आने के इस monitoring spirit के सारे वापस आने के रास्ते बंद करिए ब्लॉक करिए protective and caring या आप बहुत protective हैं बहुत caring है divine energies आपके लिए बहुत protective है caring है ठीक है आपकी बहुत protection होती है strong protection देते हैं आपको divine energies ओके हाँ तुम बिलकुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था क्या कोई आपको यह song dedicate करना चाहता है I am seeking revenge so कोई आपसे बदला ले रहा है ठीक है कोई आपको बताना चाहता है कि वह आपसे बदला ले रहे हैं हम तो अगर वह बेवजे बदला ले रहे है न तो उनको definitely शनी देव छोड़ने वाले नहीं है बिल्कुल भी उनको माफ नहीं किया जाएगा ठीक है उनको सजा मिलेगी because आपके पक्ष में justice का card आया है और यह जो कोई भी person है न यह बेवजे आपसे बदला ले रहा है आपने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिसकी वज़े से इसको बदला लेना पड़े ठीक है आप अपनी तरह से बिल्कुल प्योर हो आपने ऐसा कुछ भी नहीं किया है यह person अपनी जलन की वज़े से खुद की जलन में यह जल रहा है और इसके मन में आपके प्रती आपकी progress को देखकर जलन हुटपन हो रही है जिसकी वज़े से यह आपसे बदले लेना चाता है आपके progress का बदला लेना चाता है यह आपसे बेवकूफ इंसान है यह जो कोई भी है बैक्फायर करिए इसके सारी negative intentions को बैक्फायर करिए send it back to sender immediately king and queen vibes आप royal है आपके अंदर royal vibes है king and queen vibes है तो definitely यह जो कोई भी लोग है यह आपसे jealous इसलिए होते हैं क्योंकि आप royal हो royalty हो आप उनको पता है कि वो आपको खो चुके है तो यह जो भी fake लोग है आपकी life में इनको पता है कि यह आपको खो चुके है इनके पास आप तक पहुँचने का कोई access नहीं है यह आपकी energy को access नहीं कर सकते है आपकी energy तक यह पहुँच ही नहीं सकते है you have lots of haters see तो आपके बहुत सारे haters है आपको बहुत सावधान रहना चाहिए इसी वज़े से आपको divine protection दिया जा रहा है इसी वज़े से divine intervention हो रहा है ठीक है divine intervene कर रहे है इसी वज़े से आपको divine protection मिला हुआ है क्योंकि लोग आपको बेवज़े target करते हैं haters low vibrational energies जो carry करते हैं जो लोग hate करते हैं जो लोग किसी से जलते हैं वो basically low vibrational energy वाले लोग होते हैं ठीक है तो यह राक्षसी प्रवतिया होती है hate करना jealous feel करना किसी का बुरा करना यह सब कुछ low vibrational चीज़े हैं ठीक है और high vibrational चीज़े होती हैं godly things ठीक है वो है pure soul हर किसी का अच्छा सोचना हर किसी का भला चाहना ठीक है सब के साथ अच्छा करना किसी का बुरा नहीं करना यह सारी चीज़े high vibrational चीज़े हैं तो low vibrational लोग जो है न वह आपसे बहुत जादा चिड़ते हैं बहुत जादा परिशान होते हैं आपकी उर्जा इतनी जादा high vibrational है जैसे कि एक प्रकाश के आसपास कीड़े मकोड़े आ जाते हैं तो उसी तरह से आपकी उर्जा जो दिव्य शक्तियों से पूरी तरह से यह भरी हुई है दिव्य शक्तियों का अंश हो आप तो आपके अंदर एक दिव्यता जलकती है और इसी वज़े से जो यह कीट पतंगे हैं जो negative entities वाले लोग हैं jealous लोग haters ठीक है यह आप आक के आसपास मंड्राते रहते हैं right and ultimately क्या होता है यह उसी flame में जलके और भस्म हो जाते हैं so these low vibrational चीजें हैं यह by default attract होते हैं यह light की तरह एट्राक्ट होते हैं divine light की तरह एक आपकी तरह पॉजिटिव लोग भी attract होते हैं उके आपकी तरफ positive लोग भी attract होते हैं इसी वज़े से आप divinely protected है divine intervention हो रहा है जो चीज divine powers को मंजूर नहीं होगी जिस चीज में divine energies की अनुमती नहीं होगी वो चीज आपके साथ बिलकुल भी नहीं हो सकती है चाहे कोई आपका कितना भी बुरा करने की कोशिश क्यों ना कर ले यूर haters know about your connection with god and goddesses now आपके haters को ईश्वर के साथ जो आपका connection है ना वो समझ में आ चुका है इनको समझ में आ रहा है अच्छे से कि आप divine powers के अंडर हो divine powers आपको यूनों पूरी तरह से protect करते है unexpected money is coming to you धन वर्षा होने वाली है ठीक है तो ऐसा धन आपकी तरह आने वाला है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा unexpected money right so yes they lost the best person losing you yeah so आपको यह जो कोई भी फेक लोग है ना इन्होंने आपको खो दिया है आपको खोने की वज़े से इन्होंने बहुत अच्छे इंसान को खो दिया है your enemies are receiving warnings आपके enemies को warnings दी जा रही है बहुत strong warnings मिल रही है उनको उनको बोला जा रहा है सुधर जाओ ठीक है नहीं तो उसका खाम्याजा बहुत बुरा होगा ultimate warnings दी जा रही है seeking happiness आप खुशियों को तलाश रहे हो happiness को तलाश रहे हो जो कि आपका life purpose है happy रहना आपका life purpose है divine energies यही आपको कह रहे थे happiness is your life purpose divine intervention is occurring know that you are being guided happiness is your life purpose तो खुश रहना आपका life purpose है आप happy रहे है हर situation में आप happy रहे है यह चीज़ कही जा रहे है your haters can't get rid of jealousy तो आपके haters कितना भी कोशिश कर ले लेकिन वो जलन से बाहर नहीं आ पाएंगे आ नहीं पा रहे हो जलन को त्याग नहीं पा रहे है यह low vibrational energy को त्याग नहीं पा रहे है जलन कभी भी अच्छे इंसानों में नहीं होते है जिनमें दिव्यता होती है ना उनके अंदर जलन नहीं होती है क्योंकि उनके अंदर दिव्यता होती है जहां राक्षसी प्रवत्या होती है जहां राक्षस लोग होते है तो यह haters है जो अपनी गंदी राक्षसी प्रवत्यों से बाहर नहीं आ पार है तो आपके जीवन में major contract आ रहा है success का major contract आ रहा है I feel like taking more You are someone extremely valuable तो जो भी haters है ना इनको अच्छे से पता है कि आप बहुत जादा कीमती हो extremely valuable हो आप है ना बहुत जादा कीमती हो You are down to earth, beautiful soul आप बहुत down to earth हो, beautiful soul हो, बहुत प्यारी आत्मा हो है ना आपके मन में किसी के लिए पाप नहीं है being separated for being elevated आपको दुष्टों से अलग रखा जा रहा है ठीके दूर रखा जा रहा है ताकि आपको elevate किया जा सके ताकि आपकी ऊर्जा में ब्रिद्धी करी जा सके, आपकी पावर्स को बढ़ाया जा सके ओके, your haters are on fire आपके haters के आग लगी हुई है, literally आग लगी हुई है पत्यानी कहां कहां, ठीक है मरे जा रहे है, hate कर करके बट उस hateful energy से वो बाहर नहीं आ पा रहे है बहुत problem वाली बात है उनके लिए है न, ऐसे लोगों को कैसे ईश्वर भी सुधार है ईश्वर भी ऐसे लोगों को सुधारने में ज़्यादा interest नहीं दिखा रहे है ठीक है, उनको उनके कर्मों पे छोड़ दिया गया है जैसे कर्मा वो करेंगे, वैसा ही भोगेंगे क्योंकि वो खुद भी अपने अंदर परिवर्तन लाने में interested नहीं है ठीक है, इसी वज़े से ईश्वर भी उनकी सायता नहीं कर रहे है trying to find out your future from astrologer आपके बारे में पता लगाने की कोशिशें चल रही है हो सकता आपकी कुंडली दिखाई जा रही है कहीं किसी को आपके बारे में पता लगाने की कोशिशें चल रही है तो कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके बारे में पता लगाने की कोशिशें में लगे हुए है आपकी कुंडली दिखाई जा रही है आपके बारे में पता लगाया जा रहा है या लोग पूरी investigation कर रहे हैं लोग अपनी experiments में लगे हुए हैं उनको अच्छे से पता चल चुका है कि आपका इश्वर के साथ क्या connection है उनको उस astrologer ने अच्छे से समझा दिया है कि आपका इश्वर के साथ क्या connection है need some health तो किसी को सहायता की जरूरत है their black magic will attack back to them या उनके द्वारा करी गई जो भी गंदी काली क्रिया है उनही को attack करने वाली है क्योंकि उस चीज़ को hundred times multiply करके फेका गया है आपको सुनकर काफी ज्यादा anxious हो रहा है काफी परिशान हो रहा है तो possible है कि उस person के ऊपर भी black magic किया गया है ठीक है उस person की सासे ऊपर नीचे हो रही है उस person की anxiety बढ़ रही है वह person आपको बहुत you know impatient दिख रहा होगा ऐसा कोई person जो आपको impatient दिख रहा है you know बहुत जादा परिशान दिख रहा है ऐसा कोई person है जो actual में जिसके ऊपर black magic किया गया है आपके परिवार में आपकी family में ध्यान दीजे ठीक है हो सकता है इस message को सुनते time कोई ऐसा person है आपके घर में जो agitate हो रहा है जो anxious हो रहा है आपके around उस person के ऊपर से उस black magic को वापस backfire किया जाएगा वहीं फेक दिया जाएगा जहां से वो black magic भेजा गया है उस person को black magic से free कराया जाएगा send it back to sender immediately उस person को free कराया जाए जिसके ऊपर black magic करा गया था send it back to sender multiplied into 100 बहुत तेजी से backfire होना चाहिए और उसी व्यक्ति के ऊपर फेका जाए उस black magic को जिस व्यक्ति ने यह black magic करा हो आपके loved one के ऊपर okay you are so different see आप बहुत अलग है है ना you completely divine being मैं बतातू रही हो आपके अंदर दिविता है दिविउर्जा है ठीक है जो हजम नहीं होती है नकरात्मक शक्तियों को गंदे लोगों को negative लोगों को हजम नहीं होता है यह बात कि आप इतने दिव्य कैसे हो इतनी divinity कैसे है आपके अंदर तो ऐसा इसलिए है क्योंकि आप divine being हो ठीक है उनका अंशो दिव्य शक्तियों का अंशो जैसे आप अपने माता-पिता का अंशो होते हो उसी प्रकार से आप divine powers का अंशो हो सकता है आपके जो parents है उनके अंदर किसी प्रकार के कोई divinity रही हो जो आपके अंदर आई है या जो आप carry कर रहे हो by blood यह royalty आप carry कर रहे हो यह जो divinity है या आप by blood क्यारी कर रहे हो आपके पेरेंस के अंदर हो सकता है यह दिवाइन पावर्स थी ठीक है वो डिविनिटी को धारण करते थे और इसी वज़े से आपके अंदर यह चीज है ओके सो यह बाइब लड़ है बाइब बाइब है राइट हेटर्स फील पावरलेस इन फ्रंट ओफ शक्ति हीन फील करते हैं उनकी शक्तियां खत्म हो जाती हैं ध्वस्त हो जाती हैं आपके आगे कुछ भी नहीं चलती हैं उनकी एक नहीं चलती है आपके आगे ठीक है आपकी दिविशक्तियों के आगे उन दुष्टों की शक्तियां खत्म हो जाती हैं खत्म टाटा ठीक है यू हील पीपल आप हील करते हो लोगों को राइट आप आपसी मिलकर लोग हील फील करते हैं उनको बहुत अच्छा फील होता है आपकी उजा बहुत पसंद है लोगों को आपके अराउंड रहना बहुत पसंद करते हैं लोग अचानक से लोग अपलिफ्ट फील करते ह आपके अराउंड बहुत हैपी फील करते हैं लेकिन जो लोग आपसे नफरत करते हैं जो आपसे हेट करते हैं उनका मुह सर जाता है आपके आसपास आते ही ठीक है विकोज उनको पता है कि आप डिवाइन बींग हो और वो डेमिनिक हैं उनके अंदर डेविल वाली एनरजी है गंदी नेगेटिव एनरजी इसको क्यारी करते हैं इस वज़े से वो आपके अराउंड आकर मुह सर जाता है उन लोगों का ठीक है हो सकता है बहुत चहरा उतर जाता हो आपसे नजरे चुराते हो इस प्रकार से भी हो सकता है ऐसे लोग हैं आपके अराउंड जो आपके साफधान रहे है आपको साफधान रहने की वैसे जरूरत नहीं है उनको साफधान रहने की जरूरत है आपसे So यह चीज बहुत स्ट्रॉंग यहां पे आई है and इसी के साथ मैं यह साथ मैं रीडिंग पुटकर रूँ अ So friends, जाने से पहले मैं आप सब को ये जरूर सजेस्ट करूँगी कि अगर आप अपने लिए कवच प्राप्त कर सकते हो, that is an armor, ठीक है, तो अगर आप अपने लिए कवच प्राप्त करना चाहते हो, right, आपने वो सौंग सुनाया न, Unstoppable वाला, right, so उस सौंग में ये clearly बोला गया I put my armors on, I'll show you that I am, right, so ये वही armor है, ये अपने आप में बहुत सारी दिविशक्तियों को समेटे हुए है, बहुत सारी supreme power को समेटे हुए है, ये इतना powerful कवच है, कि ये जिस भी जगे पर होता है, वहाँ पर आसपास जो भी negativity होती है न, उसको neutralize कर देता है, इसके होते हुए कोई भी negativity कहीं पर भी आपको नुकसान नहीं पहुचा पाएगी, ठीके, वो अपने इरादों में काम्याब नहीं हो पाएगी, ये चीज बहुत clear है, अगर आप इसको हासल करना चाहते हो, तो आप मुझे mail कर सकते हो, ठीके, divine24hoursadherategmail.com पर, and I would really suggest के आपको कवच धारन क चाहिए, and yeah, वैसे तो आपको divine powers already protect कर रहे हैं, ठीके, divinity आपको already protect कर रहे हैं, but अगर आप इसको प्राप्त कर लेते हैं, आप सच में बहुत जादा सौभाग इशाली होंगे, yeah, so ये कवच अगर आपको चुनता है, तभी ये आप तक पहुचेगा, है ना? तो ये एक दिव्य कवच है, ये कॉम्बो है, ठीके, divine कवच का, and evil eye pendant का, अगर आप इसको प्राप्त करना चाते हो, तो आप मुझे mail करो, और आप मुझे तभी mail करोगे, जब divine का आदेश होगा, ठीके, तो feel free to mail me, whenever you feel like, ठीके, आपको already divine energies की तरफ से आदेश मिलेगा, तभी आप मुझे mail करोगे, ठीके, मेरी email ID है, divine24oursadherate.gmail.com, feel free to mail me, वहाँ पे मैं आपको सारी जो भी इसकवच से related, जो queries है, मैं आपको सारा बताऊंगी, इसकवच को धारन करने के कुछ नियम है, जिनका पालन आपको करना चाहिए, लेकिन अगर आप नियमों का पालन नहीं कर पा रहे हो, तो आप इनको अपने पूजा घर में भी प्लेस कर सकते हो, ठीके, लाल रंग के आसन पर, आप इनको अपने पूजा घर में प्लेस कर सकते हो, अगर आप नियमों का पालन कर लेते हो, और इसको धारन कर लेते हो, तो आपके जीवन मे एक्षुल में लक्ष्मी नारायन योग बनने वाला है ठीक है लक्ष्मी नारायन योग अपने आप में पूरी बात कह देता है लक्ष्मी नारायन योग बनना यानि के अपने आप में अपार धन वर्शा के योग बनना है ना तो अगर आप ये combo pack order करना चाते हो तो आप मुझे mail कर सकते हो बट अगर आप सिर्फ pendant प्राप्ट करना चाते हो तो भी आप मुझे mail कर सकते हो और अगर आप सिर्फ कवच प्राप्ट करना चाते हो तो भी आप मुझे mail कर सकते हो चिक है and personal readings के लिए भी आप मुझे mail कर सकते हो जब भी slots available होंगे मैं आपको slots provide करूँगे या so इसी के साथ मैं ये reading conclude करे हूँ thank you so much, thanks a lot and I hope and pray for the best for you in life thank you, I love you thank you